दोस्तों फाइनली काफ़ी समय के बाद फ़र्स्ट ब्लॉग के बाद आ चुका है हमारा सेकंड ब्लॉग वो भी हमारी gardening का। और जो भी आपने कमेंट किए थे फ़र्स्ट ब्लॉग में, वो सारे के सारे यहाँ पे शो किए जाएँगे और इसी के साथ उन सभी के आपको जवाब भी दिए जाएँगे। इसीलिए वीडियो को पूरा देखें और हो सके तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। श्री राधे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे सेकंड gardening vlog में। और आप सबने जो मुझसे फ़र्स्ट gardening vlog में जितने भी कमेंट किए थे, जितने भी क्वेश्चंस पूछे थे, वो सारे के सारे जवाब आपको सेकंड व्लॉग में मिल जाएँगे। और अब जो आप सेकंड व्लॉग में जो भी कमेंट करोगे gardening से रिलेटेड, वो आपको थर्ड व्लॉग में मिल जाएँगे। इसीलिए अगर आपके मन में कोई भी सवाल चल रहा है अपने गार्डन से रिलेटेड, अपने पौधों से रिलेटेड, तो आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। शॉर्ट वाले कमेंट में शॉर्ट में ही दूँगी जवाब और लॉन्ग वाला इसमें दूँगी। ओके मित्रों, और इसी के साथ आप सभी के कमेंट यहाँ पे मेंशन भी होंगे। पिछली बार मैं नहीं कर पाई थी because थोड़ी सी कंफ्यूजन थी और फ़र्स्ट टाइम था, बट इस बार पूरा ध्यान रखूँगी। और इसी के साथ इतने सारे व्लॉग्स कैसे मिस हो गए, तो थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी उस वजह से बाकी के जितने भी व्लॉग्स थे वो मिस हो गए। इसीलिए मैंने सोचा कि चलो सेकंड से ही शुरुआत करते हैं, जो दिन मिस हो गए सो मिस हो गए हैं। तो चलो अब शुरू करते हैं और जानते हैं किस किस ने मुझे कौन कौन सा कैसे कैसे कमेंट किया है और क्या क्या सवाल है आप सभी के। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सभी को कहा कि इस बार मैं एक भी कमेंट मिस नहीं करने वाली हूँ, इसीलिए मैं दूसरे फ़ोन से सभी के सभी कमेंट रीड करके साथ साथ में आप सभी को जवाब देती जाऊंगी। जैसे मैंने अपना वीडियो ओपन किया और अपने मुंह मियाँ मिट्ठू तो वो नहीं बनना चाहिए, मतलब खुद की तारीफ तो नहीं करनी चाहिए, बट डियर सब्सक्राइबर ने की है तो सोचा कि चलो आप सबको भी सुना देती हूँ। डियर सब्सक्राइबर का कहना है कि आपकी वीडियो बहुत अच्छी होती है और आप भी बहुत क्यूट लग रहे हो। मुझे तो सच्ची हंसी आ जाती है जब ऐसे कमेंट पढ़ती हूँ। So thank you so much dear, आपकी बदौलत ही ये वीडियोस अच्छी बन रही है because आप सभी सही काम का साथ दे रहे हो। सो थैंक यू. और मेरे दूसरे डियर सब्सक्राइबर ने कमेंट किया है कि दी क्या सनफ्लावर इस टाइम ग्रो कर सकते हैं, तो मुझे तो लग रहा है वैसे कर सकते हैं, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं है और इतनी ज़्यादा ठंड भी नहीं है कि बेचारा ग्रो ना हो, इसीलिए अभी दो तीन महीनों तक तो भाई लग सकता है ये। जैसे फिर नेक्स्ट डे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया है जय श्री राधे, तो आपको भी जय श्री राधे। फिर उससे नेक्स्ट डे सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया है बढ़िया, ऐसे वाला वो कमेंट किया है, और फिर ऐसे वाला किया, और फिर ऐसे वाला किया है। और इसके बाद एक डियर सब्सक्राइबर ने अपनी समस्या शेयर की है कि दी मेरा वॉच टाइम बढ़ने के जगह घट रहा है और क्या अपना वीडियो डालने के बाद नहीं देखना चाहिए? तो हाँ जी डियर सब्सक्राइबर, जब आप अपना वीडियो अपनी आईडी पे डालते हो ना, लाइक मैं अभी अपनी वीडियो अपनी आईडी पे डालती हूँ तो मैं नहीं देख सकती इस वीडियो को, क्योंकि ये चीज़ यूट्यूब नोट डाउन करता है। और अपनी वीडियो आप अपनी आईडी से ना देखें, बल्कि एक और आईडी क्रिएट कर ले, उससे अपना वॉच टाइम बढ़ाने की कोशिश करते रहें, ऐसा आप कर सकते हैं। और आपका भी वॉच टाइम इसीलिए घट रहा होगा बिकॉज़ वन ईयर हो गया होगा आपका, और जैसे ही वन ईयर कंप्लीट हो जाता है तो वॉच टाइम जैसे मतलब जब आपने ईयर की स्टार्टिंग की होगी, जैसे एक घंटा एक दिन में बड़ा होगा तो उसी हिसाब से जब वन ईयर कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद जैसे जैसे आपका बड़ा होगा वैसे वैसे ही घटना शुरू हो जाएगा। जैसे कि एक घंटा बड़ा था तो एक घंटा घटना शुरू हो जाएगा। इसीलिए साल के अंदर अंदर ही आप चार हज़ार वॉच टाइम का जो क्राइटेरिया उसे पूरा कर ले, नहीं तो बाद में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होगी आपको। और वॉच टाइम बढ़ाने की सिर्फ एक ही ट्रिक है कि कंटिन्यूटी में अपनी वीडियोस अपलोड करते रहें, तभी जाके कुछ बन सकता है, चाहे कोई देखे ना देखे, बट आप अपनी मेहनत करते रहे, एक ना एक दिन कोई ना कोई तो ज़रूर देखेगा। नेक्स्ट डे सब्सक्राइबर का कमेंट आया है कि मैम मेरे अपराजिता में फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो मैं क्या करूं। तो डियर मैंने वैसे अपराजिता तो लगाया नहीं है, बट जितने भी ये फूल लगाए हैं ये फ्लावरिंग करते हैं सिर्फ और सिर्फ गोबर की खाद की बदौलत। गोबर के उपले को पानी में डिप करें आप, दो से तीन दिन, तीन दिन तो नहीं, तीन घंटे के लिए रख दें। उसके बाद आप उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र भी इस्तेमाल कर सकती हैं, बट अभी बारिश हो रही है तो लिक्विड फर्टिलाइज़र इस्तेमाल करने की बजाय आप उसकी खाद को भुरभुरा बना के अपने इन पौधों में दे सकते हैं। देखिए ये जितने भी पौधे हैं मेरे फ्लावरिंग कर रहे हैं इसी की बदौलत है, और कुछ एक्स्ट्रा एड ऑन नहीं है इसमें। जो मैं अपनाती हूँ मैं वही बताती हूँ, बाकी आप अपनी इच्छा अनुसार कुछ और ट्राई कर लें। और एक और डियर सब्सक्राइबर ने कमेंट किया है, वीडियो के अंत में आपके पीछे जो पर्पल वाले फूल दिख रहे हैं उनका नाम बताइए। तो ये हैं हमारे गर्मियों वाले पेटूनिया, ये पेटूनिया ही है, इसे गर्मियों का पेटूनिया कह सकते हैं, डियर सब्सक्राइबर ने ही बताया था। और इसे आप कटिंग बीज और जड़ से ग्रो कर सकते हैं। और एक बार अगर ये आपके गार्डन में लग गया ना तो बहुत ज़िद्दी है ये, फेंक भी दोगे फिर भी लगाएगा। और नेक्स्ट डे सब्सक्राइबर का कमेंट है कि आप अपने ग्राउंड फ्लोर के अपडेट दीजिए। सो डियर अभी मेरे ग्राउंड फ्लोर पे अंगूर की बेल इस तरीके से छाई हुई है और अंगूर की बेल के ऊपर छा गई है तोरी की बेल, जहाँ पे फ्लावरिंग येलो कलर के देख रहे हैं आप सभी, ये तोरी की बेल है। और ये अमरूद लगे हुए हैं और flowers अभी थोड़े कम ही लगे हुए हैं। तो ये थी मेरी ग्राउंड फ्लोर की अपडेट। नेक्स्ट डियर सब्सक्राइबर का कमेंट है, दीदी आप यूट्यूब लाइव कब आओगे, सॉरी करोगे, प्लीज़ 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 रिप्लाई। तो डियर मेरे को ना लाइव आने का मतलब इतना ज़्यादा जुनून नहीं है अभी तक, मेरा पता नहीं मन ही नहीं करता है लाइव आने का, बट जब मन होगा तब ज़रूर आऊँगी। और ये डियर सब्सक्राइबर ने दो कमेंट किए हैं, कुछ कमेंट तो मुझे समझ ही नहीं आते, जैसे कि ये देखो, कटिंग नोट इतना क्वालिटी कटिंग, क्या मेरे को नहीं समझ आया ये, बट पता नहीं क्या कहना चाहते हैं। कटिंग नेट सक्सेस थोड़ा पानी भी कहना चाहते हैं कि कटिंग में अगर थोड़ा पानी दोगे तो सक्सेसफुल हो जाओगे, अगर ज़्यादा पानी दोगे तो नहीं हो जाओगे। इस टाइप का कमेंट है ये। कुछ कमेंट तो मेरी समझ से बाहर ही चले जाते हैं, बट फिर भी मैं समझने की कोशिश ज़रूर करती हूँ। और एक डेढ़ सब्सक्राइबर का कमेंट है कि कड़ी पत्ता के ऊपर वीडियो बनाइए प्लीज़ दीदी। तो मैंने कड़ी पत्ता तो वैसे लगाया नहीं है, because हमारे हर जगह पे जैसे ही घर से बाहर निकलोगे हर जगह पे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ता दिख ही जाएगा। और हमारे यहाँ पे कड़ी पत्ता को कहा जाता है गांदला। और इसके यूज़फुल जो जितनी भी चीज़ें होती है वो हमारे यहाँ के लोग जानते ही नहीं है, उसे तो बकरियों वगैरह को डालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए मैंने उसे अपने घर में नहीं लगाया। बाकी वैसे उसकी केयर भी आप गोबर की खाद डाल के कर सकते हैं, because उसकी तो पत्तियाँ चाहिए होती है ना हमें, flowers थोड़े ना चाहिए होते हैं। तो गोबर की खाद में नाइट्रोजन भरपूर होता है, गोबर की खाद इस्तेमाल कीजिए और टाइम टू टाइम पिंचिंग करते रहें, मतलब कटिंग वगैरह करते रहें, उससे वो बूशी भी हो जाएगा। और ये कमेंट देखो, आपकी रेट वाली फॉर्चूनर सूख रही है क्या, उसका पौधा हमारी भी ऑरेंज कलर की फॉर्चूनर का कटिंग मैंने ग्रो किया था ऑफिस सोसाइटी, तो मैंने उसको एक बार चाचा मैंने उसे टच किया, चाहा मैंने उसे टच किया तो बहुत हल्का सा दिख रहा था और गिर गया। मैंने गया था वह जा जगह सर रहा था तो मैंने मेरे वालों को कटिंग कर दिया और जल्द से मैं उनका दिया। मेरे को एक तो हमदर्दी भी बहुत ज़्यादा होती है कि डेढ़ सब्सक्राइबर इतने लंबे चौड़े कमेंट लिखते हैं और उनका जवाब ना दूंगी तो भाई है ना, होता है ना, इतना बंदा टाइम निकाल के अगर कमेंट कर रहा है। तो सच्ची कहूँ तो मुझे कुछ भी नहीं समझ आया इसमें से, बट कुछ कुछ समझ आया। लाइक किसी ने, ये सब्सक्राइबर ने कहा है कि पता नहीं क्या कहा है, शायद मेरी थोड़ी दिमाग की संतुलन बिगड़ गया है, मेरे को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। बाकी थोड़ा ना शॉर्ट शॉर्ट में तो नहीं, मतलब कुछ ऐसा कमेंट किया करो कि मैं जल्दी से समझ जाऊँ, ये मुझे नहीं समझ आया, sorry. I am your big fan, thank you so much. But ये सब कुछ बिग फ़ैन बनने की बदौलत भी आप सभी हैं, आप सबकी बदौलत हुआ है ये सब, और श्री राधा रानी जी की कृपा से। बाकी हम तो कुछ नहीं है, हम तो हैं एक काम से इंसान। क्या आप अपने डायंथस को धूप में रखते हो? जो येस डियर सब्सक्राइबर, मेरे यहाँ पे बारह बारह घंटे मतलब पूरा दिन धूप रहती है और मेरे सारे के सारे डायंथस, चाहे वो हाइब्रिड वैरायटीज़ वाले हो, चाहे वो मेरे देसी वैरायटीज़ वाले हो, कोई भी हो, वो सबके सब धूप में ही रहते हैं। और इनको छाया नहीं, इनको धूप ही चाहिए होती है, इसीलिए आप भी इनको छाया प्रदान ना करें, इनको धूप में ही रहने दें। और नेक्स्ट डे सब्सक्राइबर कह रहे हैं, दी आपने मेरे कमेंट का रिप्लाई दिया तो आपके सितंबर तक <laughs> दो मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे। ये तो वही हंसी भी आ जाती है कभी कभी मुझे। Thank you dear subscriber, आपने मुझे इस लायक समझा कि हमारे दो मिलियन तक हो जाएँगे। बाकी मैं आपके कमेंट का जवाब तो भाई दूँगी ही दूँगी, क्योंकि आपकी बदौलत सब कुछ हुआ है तो आपके कमेंट का जवाब क्यों नहीं देना है? द मैंने अफ्रीकन मैरीगोल्ड को ग्रो कर दिया है और कॉस्मोस को भी ग्रो कर दिया है और सनफ्लावर को भी ग्रो कर दिया है और डेली को भी, डेलिया होगा मे बी डेलिया को भी मैंने ग्रो कर दिया, पर उनको मैंने तीन दिन पहले ग्रो करा था, बट उनमें अभी तक कोई भी रिज़ल्ट नहीं हुआ है। उनकी सीड सीड से अभी तक जन्मदिन, मैं झूठ नहीं पढ़ रही हूँ, पढ़ लो आज सभी जन्मदिन नहीं हुई तो वैसे जर्मिनेट होना था, ये नहीं हुई है तो प्लीज़ मुझे बताओ कि उनके सीड कितने दिन बाद जर्मिनेट हों। तो डियर जैसे कि अभी बरसात है, अगर आपने अच्छे से केयर नहीं की होगी, मतलब उनको बारिश में ही रहने दिया होगा, तब तो भूल जाओ कि वो सीड अब पैदा होके बाहर भी निकलेंगे, because बारिश बहुत दमदार हो रही है। प्रेशर से जब बारिश गिरी होगी तो सीड अस्त व्यस्त होके मर गए होंगे, मतलब हिल डुल गए होंगे तो डिस्टर्बेंस हो जाती है, फिर तो वो लग नहीं पाए। अगर बारिश नहीं हुई है फिर भी नमी ज़्यादा है तो भी बीज गल गया होगा और उनको ना वैसे उगने में आपको लग जाएंगे पूरे चार से पाँच दिन तो रख ही लो, because धूप भी नहीं निकल रही है और धूप भी चाहिए होती है सीड्स को, तो धूप की वजह से भी थोड़ा लेट जर्मिनेशन हो सकता है, इसीलिए आप 10 से 15 दिन तक इंतज़ार करें। अगर नहीं निकले तो फिर से नए लगाएं और नेक्स्ट टाइम आप पानी, बारिश, धूप इन सभी का ध्यान रखें। और फिर नेक्स्ट कमेंट भी इन्हीं डेढ़ सब्सक्राइबर का है, दी मैंने मीशो पर से 45 flower seeds मंगवाए हैं, थोड़ी आप भी बताओ दो कि जुलाई अगस्त में मैं से कौन कौन से सीड को ग्रो कर दूं। दीदी प्लीज़ आप सबके कमेंट का रिप्लाई देते हो, प्लीज़ दीदी मेरे को भी कमेंट का रिप्लाई दे दो। तो डियर मैंने इस पर एक अलग से वीडियो बनाया है कि आप अगस्त महीने में कौन कौन से सीड्स लगा सकते हैं। कभी आप डायंथस ग्रो कर सकते हो, सेंथमम लगा सकते हो, ये कुक्कड़ फूल जिसे सेलोसिया कहा जाता है ये लगा सकते हो, मतलब बहुत सारे हैं। वो मैंने एक अलग से वीडियो बनाया, वो वीडियो ज़रूर देख लेना आप, मेरी लेटेस्ट वीडियो चेक को कर लेना, पूरे सात से आठ दिन पुरानी वीडियो होगी, वो ज़रूर देख लेना वो। तो ये वीडियो लंबा चौड़ा हो जाएगा, बाकी कमेंट नहीं आ पाएंगे। Which seeds grown August month, so dear मैंने अलग से वीडियो बनाया है, ये भी मैं आपको बताना चाहूँगी। इसमें मैंने सब कुछ बताया था कि किस तरीके से लगाना है, कौन कौन से लगाने हैं, केयर किस तरीके, सारी एक ही चीज़ एक ही वीडियो में बताई है, तो ज़रूर देख लें प्लीज़। दी अभी इंटरमीडिएट लीची का पौधा लगाना। ओके डियर, अभी तक तो मैंने कोई भी बड़ा वाला फ्रूटिंग फ्लावर फ्रूटिंग पौधा ऐड नहीं किया है, बट I am sure बहुत जल्द करूँगी। Thank you for suggestion. आपने जेड प्लांट कहाँ से लिया है? तो मैंने जेड प्लांट लिया नहीं था, मैंने जस्ट उसकी कटिंग ली थी। एक ही कटिंग से मैंने बहुत सारे जेड प्लांट तैयार कर लिए हैं, आप भी तैयार कर सकते हैं कटिंग के माध्यम से। पोटुला का फ्लावरिंग नहीं कर रहा है तो क्या कर? सच्ची ना दोस्तों, मैं तो बोल बोल के थकी हूँ कि अगर ये फ्लावरिंग नहीं करते हैं तो एक बार गोबर की खाद डाल के देखो, एक बार पिंचिंग करके देखो, एक बार उनको अच्छे से धूप में रख के देखो। सच्ची यही ट्रिक्स है, यही ट्रिक्स है, इसके आगे कोई ट्रिक नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ठीक है। ये सिंपल सी बात है, ये फॉलो कर लोगे तो हो जाए। प्लीज दीदी तोरी की बेल दिखाइए। चलो डियर दिखाती हूँ आपको तोरी की बेल। लगाई मैंने इस क्रेट में है, बट क्रेट से बाहर निकल के कुछ इस तरीके से पूरे ही गार्डन में ये फैलती जा रही है।
ये देखो। पोर्टुलाका में फ्लावरिंग नहीं हो रही तो क्या करें? गोबर की खाद दें। दीदी मेरा रोज़ ग्रो नहीं हो रहा एंड सदाबहार की कटिंग लग नहीं रही। ओवर वाटरिंग ना करें, रोज़ लग नहीं रहा है या फिर सॉरी सदाबहार लग नहीं रहा है ना तो ओवर वाटरिंग ना करें। थोड़े दिन तक शेडी एरिया में या फिर ऐसी जगह पे रखें जहाँ पानी वगैरह ना गिरे। रोज रोज़ ग्रो नहीं हो रहा तो गोबर की खाद। थैंक्स फॉर व्लॉग, आप बहुत अच्छा हो ना, सब्सक्राइबर की बात सुन लो हो। थैंक यू डियर, आपकी बात सुननी पड़ेगी। दीदी फ्लावर सीड लगाने पर ध्यान रखना है जिस सीड से खराब, वो डियर मैंने अलग से वीडियो बनाई है, आप प्लीज़ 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 ज़रूर देख। धतूरा का फ्लावर सीड जो लगाया था उसका क्या, वो ये जो देख रहे हो ना आप, इसमें लगा था हमारा धतूरा का सीड जो कि बारिश की वजह से ख़राब हो चुका है। दीदी फ्लिपकार्ट पर 40 फ्लावर सीड 180 से 250 हो गए हैं। मीशो पर उतने के उतने रहते हैं, शायद उससे कम हो गए हों, इसीलिए मीशो से परचेज कर लो बिकॉज मीशो वाले भी अच्छे हैं यार, रिजल्ट देख लो। And at the end comment मुझे रिसीव हुआ है smiley with heart, thank you. पूरे 35 कमेंट्स के यहाँ पे आपको मिल चुके हैं आंसर्स। आप देखते हैं इस वीडियो में कितने सारे कमेंट आते हैं, उसके अकॉर्डिंग नेक्स्ट वीडियो बनेगा, नेक्स्ट व्लॉग बनेगा। तो आज का आपको ये gardening vlog कैसा लगा, आप सबको आपके सवालों के जवाब मिल गए ना। थैंक यू सो मच, आप सभी इतना ज़्यादा कोऑपरेट कर रहे हैं, आप सभी मुझे सवाल कर रहे हैं और मुझे भी बहुत मज़ा आता है आपके कमेंट रीड करने में, इसीलिए जल्दी से जल्दी इस वीडियो पे भी ढेर सारे कमेंट करो ताकि मैं जल्द से जल्द नेक्स्ट व्लॉग ला पाऊँ। इसी के साथ मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे, जय श्री राम।